नमस्कार सांथियों मैं आपको अपना योग गुरू उमेश जुसी सांथियों जो आज कब भी से है पदमासन पदम का अरुथता कमल और कमल जो हमारे वगवान स्रीयरी को बहुत ही पसंद है तो पदमासन कैसे करेंगे तो उससे पहले मैं आप सभी से निवेदन करूँगा क कि आप हमारे यूटूब चैनल को लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें सांथिसांथ वेल आइकॉन जोड दबाएं तो सांथियों किस्तर से करते हैं पदमाशन करते हैं तो सर्व प्रतम हम अपने सान पे बैठे हुए और अपने बाएं पैर को उठा कर कि हमने दाहीन हम बैठे हुए ये दोनों पैरिस से एक के उपर रेखें ये है पदमाशन मुद्रा ये ध्यानात्मक आसन कहलाता है और पदम के महत्तु को आप जानते है भगवान स्री हरी को बहुत ही आदा पसंद है और गज और ग्रहा की जब कहानी आती है भागवत कता के नतरगत तो भगवान स्री हरी के चरणों में कमल के पुस्प को प्रेशित किया और ब्रह्मा जी की उत्पत्ति हमारे जो स्रिस्टी करते हैं उनकी उत्पत्ति इस कमल के पुस्प से ही हुई है और मालक्षमी का आसन भी कमल का ही पुस्प है तो चलिए चर्चा करते हैं किस तरह से इसक पूरा का पूरा उन टक्नों में खिचाव आता है और मजबूति मिलती है, साथी साथ जो हमारी साइटी का नारी है, उसमें भी प्रबलता आती है, और जो हमारा सबसे में मैं आपको बता दो, महिलाओं में क्या होता है, मासिक धर्म के जो अनिमित्ता रहती है और जो गर्भा वस्ता के समय प्रशव होता है अथ्वा डिलिवरी होती है तो उस डिलिवरी को करवाने में भी करने होने में भी इसमें बड़ी ही सहस्ता मभूमिका रहती है बड़ी सहस्ता से डिलिवरी हो दाती है तो यह क्या है कि हम परनली सक्ति को जागरन करता है अभ्यास, ध्यानात्मका अभ्यास है, इसको आप करिए धीर धीर जब अभ्यास करेंगे तो पहले 5-10 मिनट तक आप ध्यान अगर लगाते हैं, जितने देर तक तो उसमय तक आप इस अभ्यास बैठ सकते हैं, और मन में सांती आती है, और लेकों जोरु दबाएं धन्वास सांतियों नमस्कार